नमस्कार, मेरे YouTube channel PUSHPA KI PAKSHALA में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं देसी सब्जी, वो भी शाही अंदाज में। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम टिंडी ले ली है, ये देसी टिंडी है और इसको काट लिया है। बड़े बीज है तो आप निकाल दें, और अगर कच्चे बीज है अंदर छोटे-छोटे तो आप साथ में ही काट दें। अब मैंने चार काचर लिए हैं और इस तरह से मैं सारे काचर छील के रेडी कर लूँगी। और ग्वार फली भी ले ली 250 ग्राम के करीब। तो इनको मैंने आगे पीछे के डंठल काट के दो भाग में काट लिया है। अगर कच्ची है तो आप ऐसे ही रख सकते हैं, नहीं भी काटेंगे तो चलेगा। और ग्वार फली को हम अच्छे से काट के धो लेंगे। अब इसके अंदर मैं दो प्याज, दो टमाटर मीडियम साइज़ के लेके मिक्सी के जार में काट लूँगी। आप इनको काट के एक ग्रेवी बना ले पीस के। ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और पन-, दस पंद्रह मैंने काजू और दो चम्मच के करीब मैंने मगज़ के बीज आधा घंटे पहले धो के भिगो दिए थे, ये भी साथ में डाल के पीस दूँगी। इससे बहुत टेस्ट अच्छा आएगा। अब मैंने तेल ले लिया दो बड़े चम्मच कढ़ाई में। आप थोड़ा सा तेल ज़्यादा रखें। तेल हमारा गर्म हो गया, इसके अंदर थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई और थोड़ी सी हींग डाल के चटकने देंगे हम। जब ये चटक जाएँगे तो मैंने दो हरी मिर्ची और दस बारह लहसुन की कलियाँ मामदस्ते में कूट ली है, तो इनको डाल दूँगी मैं। ये हल्के से ब्राउन हो जाएँगे तो इसके अंदर मैंने जो काजू है थोड़े से लिए, मुट्ठी भर काजू, उनको दो भाग में काट लिया है और इनको भी साथ में फ्राई कर देंगे। जब ये हल्के से फ्राई हो जाएँगे, ज़्यादा जलाने नहीं है, बस हल्का कलर चेंज होना चाहिए, काजू का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब इसके अंदर टिंडी पहले डाल देंगे, क्योंकि टिंडी को पकने में टाइम लगता है। तो आप पहले टिंडी डाल के अच्छे से फ्राई कर ले थोड़ी देर, कम से कम आपको पाँच मिनट भूनना है टिंडी को पहले। और बाद में जो ग्वार फली हमने धो के रखी थी वो भी इसके साथ में डाल देंगे। हम अभी मसाले नहीं डालेंगे, थोड़ी देर ऐसे ही सब्जियों को भूनेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। वो सब्जियां हैं जो थोड़ी सी पक जाएगी, तो आप अच्छे से भून लेंगे। इसको मैं ढक्कन लगा के पाँच मिनट ऐसे ही पका लिया है मैंने पहले सब्जियों को। अब इसके अंदर मसाले डालेंगे हम। मैं दो चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची डाल सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ और नमक आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब अच्छे से मसाले मिक्स करेंगे और थोड़ी देर भुनने देंगे। मसालों को ढक्कन लगा के कम से कम पाँच मिनट आप पकाएं ताकि मसाले अच्छे से पक जाए और सब्जी में मिक्स हो जाए। जब अच्छे से मसाले पक जाएँगे तो हम जो ग्रेवी बना के रखी थी वो डाल देंगे इसके अंदर।
आप ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लें। ये सब्ज़ी आप ज़रूर बना के ट्राई करें, बहुत टेस्टी बनती है, देसी सब्ज़ी है और शाही अंदाज में बना रहे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। और इस सीज़न में अभी ये सब्ज़ी वैसे भी बहुत है तो आप अच्छे से बना के खाएँ, बहुत टेस्टी लगेगी आपको। आप हमने ग्रेवी अच्छे से मिक्स कर ली और जो जार में पीछे थोड़ी चिपकी हुई थी ग्रेवी तो उसके अंदर पानी डाल के थोड़ा इसके अंदर पानी डाल देंगे सब्ज़ी में। अगर आपको और डालना है तो डालें, थोड़ा सा ज़रूरत लगे उसके अनुसार ही पानी डालें, पहले सारा एक साथ ना डालें। मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूँगी ज़रूरत के अनुसार। मैं थोड़ा सा और डाल रही हूँ और अच्छे से हम मिक्स करके थोड़े जो काचर चार काट के रखे थे मैंने वो भी इसके अंदर डाल देंगे। काचर सबके बाद में डालने क्योंकि काचर को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जिस सब्ज़ी को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है वो आप सबसे पहले डालें। ढक्कन लगा के पाँच से सात मिनट मैंने पका लिया है। सब्ज़ी अभी आधी पकी है हमारी और इसमें थोड़ा पानी मैं और डालूँगी, मुझे ज़रूरत लग रही है। तो अब आप ऊपर से पानी डालें तो ठंडा पानी ना डालें, उससे टेस्ट ख़राब हो सकता है सब्ज़ी का। तो मैंने एक बर्तन में गर्म करके ले लिया पानी को और अब थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी मैं इसके अंदर डालूँगी, क्योंकि आप थोड़ा थोड़ा करके डालें, अगर आपको ज़रूरत लगे तो और डालें, नहीं तो नहीं डालें, क्योंकि एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो सब्ज़ी दिखने में भी ख़राब लगेगी और टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो आप थोड़ा थोड़ा डालें, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम ढक्कन लगा के थोड़ी देर और पकाएँगे इसको। थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी डाल दी है। सब्जी को आप ढक्कन लगा के पकाएँगे तो जल्दी पकेगी भाप से, खुले में पकाएँगे तो जैसे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। आधा चम्मच से भी कम मैंने गरम मसाला डाला है और अच्छे से मिक्स कर दिए। अभी दबा के देख ले कि हम टिंडी सॉफ्ट हुई या नहीं हुई। ग्वार फली तो वैसे कम टाइम में पक जाती है। और इसमें मैंने थोड़ी सी चीनी डाल दी, जो स्टील वाला खाने का चम्मच होता है छोटा, उससे डेढ़ चम्मच के करीब चीनी है, क्योंकि चीनी हमें ज़्यादा नहीं डालनी, नहीं तो सब्ज़ी मीठी ज़्यादा हो जाएगी। बस हल्का सा मीठापन होना चाहिए। सब्ज़ी हमारी बन के रेडी है, आप देख के भी बता सकते हैं कि कितनी टेस्टी बनी होगी। तो आप ये सब्ज़ी ज़रूर से बना के ट्राई करें। अब मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और इसको ऊपर से थोड़ा काजू से डेकोरेट कर देंगे। आप ज़रूर से बनाएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, इसके कोई पैसे नहीं लगते हैं। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो एक बार आप ज़रूर से बना के ट्राई करें ये स्वादिष्ट सब्जी और सबको खिलाएं।